आज जिस रेसिपी की वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ, वो समर सीज़न की सबसे बेस्ट और फ़ेमस रेसिपी है। जी हाँ, आम का अचार। और जिस तरीके से इस रेसिपी को मैं बनाने वाली हूँ ना, वो तरीका बहुत ही ट्रेडिशनल और ऑथेंटिक है। तो इस रेसिपी को मैं बना रही हूँ बिना किसी विनेगर के, बिना किसी सिरके के और वो भी कम तेल मसालों में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और हो सके तो दूसरों को भी शेयर कीजिए और अगर आप इस रेसिपी को ट्राई कर रहे हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज हम ले लिए हैं ये आम और ये छोटे बड़े हर तरह के साइज़ के आम हैं। तो जो बड़े वाले साइज़ के आम हैं ना, उनमें गुठलियाँ आ गई हैं तो उसे हम निकाल कर साइड कर देंगे और हम छोटे वाले आम ले लेंगे जिनमें अभी गुठलियाँ नहीं आई हुई हैं। और इस छोटे वाले आम से हम बनाने वाले हैं बिना छिलके का अचार मतलब बिना छिलके वाले आम का अचार। तो इस छिलके को हम अच्छी तरह से उतार लेंगे और तब इस अचार को हम बनाएँगे। और ये अचार खाने में बहुत ही सॉफ्ट होती है और ये लगभग एक दिन के अंदर तैयार हो जाती है। अचार लगाने की रेसिपी वही है कि आप इंस्टेंट नहीं बोल सकते, इंस्टेंट तो आम की सब्ज़ी बन सकती है और उसे भी तेल मसालों में बनाएँगे तो अचार जैसा ही लगेगा। लेकिन ये इस तरीके से बनाने से क्या होता है ना, इस अचार की सेल्फ लाइफ बहुत बढ़ जाती है। और आप इस तरीके से बनाएँगे ना तो आम को कम से कम पाँच से छः साल तक के लिए आप स्टोर करके रख सकते हैं, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो। नहीं तो आप अगर थोड़ा सा बना रहे हैं तो फिर बहुत दिन तक वो भी चल जाता है और वो ख़राब बिल्कुल नहीं होगा। और हम बना रहे हैं आम का अचार, वो भी बिना सिरके और बिना विनेगर के, कम तेल मसालों में। तो इस आम के अचार को बनाने के लिए चलिए हम इसे अच्छी तरह से छील लेते हैं और इसके बारीक बारीक स्लाइस कर लेंगे। और ये अचार बहुत ही सॉफ्ट बनती है। इसे आप चाहे तो जब लिट्टी बना रहे हो, बैगन का चोखा बना रहे हो या बैगन से जुड़ी हुई रेसिपी बना रहे हो तो उसमें आप यूज कर सकते हैं। और इसे दाल चावल या रोटी सब्जी के साथ भी आप खा सकते हैं। और बिना गुठली वाली आम की अचार है ये, तो ये बहुत दिन तक चल जाती है। इसे बनाने का प्रोसेस बस इस तरीके से होना चाहिए। तो इस आम को हम अच्छी तरह से स्लाइस में कट कर ले रहे हैं। आप जैसा प्रेफर करते हो वैसा कट कर लीजिएगा। तो इस तरीके से हम सारे आम को कट कर लेंगे और इसके बीज को निकाल देंगे। अगर आप आम को चाहे तो छिलनी से भी छील सकते हैं और नहीं तो चाकू की मदद से भी छील सकते हैं, क्योंकि जब ताज़ा आम होता है ना, उसके छिलके थोड़े हार्ड होते हैं। तो इसे हम दो तीन पानी अच्छे से धो लेंगे और इसे धोने के बाद इसे लगभग हम दो घंटे के लिए, दो या तीन घंटे के लिए हम धूप में, अच्छी धूप जब आ रही हो ना, तब आप इस रेसिपी को बनाएँ, ताकि इस अचार में बहुत अच्छी धूप लगी हुई हो। तो चलिए इस आम को अब हम लेकर चलते हैं छत पर।
और इसे सुखाने के लिए आप चाहे तो सूती के कपड़े में या फिर कोई बड़ी बर्तन हो उसमें अच्छी तरीके से फैला लें, जिसमें प्रॉपर तरीके से इसमें अच्छी धूप लग सके। तो अब इसे हम लेकर चलते हैं छत पर, ताकि इसमें दो तीन घंटे धूप लग जाए। तो जब तक ये अचार में धूप लग रहा है आम में, तब तक हम चल के जो बड़े वाले आम हैं उसे भी कट कर लेते हैं। और ये आम देखने में बड़े थे तो हमें अंदाज़ा था कि इसमें गुठलियाँ होंगी तो इसीलिए इसको हम छाट कर साइड कर लिए थे और इसे भी अब हम काट लेंगे। और इसे हम छीलेंगे नहीं, इस अचार को हम छिलके के साथ लगाएँगे, जैसा अचार मतलब लगता है। और जब हम इसे काट रहे थे तब हमें पता चला कि हाँ ये थोड़ी हार्ड थी, कट तो नहीं रही थी, लेकिन हम कोशिश किए हैं कि ये कट जाए। और आप देख सकते हैं इसमें इतनी अच्छी गुठली थी ना कि इसके रेसे निकले हुए हैं। और अचार के लिए ये आम बेस्ट होता है। जब भी आप अचार लगाएँ ना तो आप कोशिश करें कि जो रेसे वाली आम होती है उसी आम को आप लें और जिनमें अच्छी तरह से गुठलियाँ आई हुई हो। तो चलिए इसको हम काट लेते हैं। और ये आम के साइज़ बहुत बड़े थे तो हम इसमें तीन तीन टुकड़े किए हैं। अगर आप चाहें तो दो टुकड़े भी कर सकते हैं, लेकिन दो टुकड़े बहुत ज़्यादा बड़े हो जाते तो हम इसे तीन टुकड़ों में कट करेंगे। और ये कट नहीं रही थी क्योंकि इनकी गुठलियाँ बहुत हार्ड हो गई थी। और इसे हम इस साइज़ में मतलब कट करेंगे इसी शेप में। आप अगर चाहें तो एक आम के चार टुकड़े भी करके रख सकते हैं तो वो साइज़ थोड़े बड़े हो जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग उस तरीके से भी लगाते हैं। लेकिन हम इस तरीके से लगा रहे हैं क्योंकि बच्चों को देने में ये अचार ना बहुत ही मतलब ज़्यादा उस समय ये होता है कि हाँ एक छोटा सा टुकड़ा है, बच्चे को दे सकते हैं। और ये वाली जो आम है ना, मुझसे कटी ही नहीं। जब मैं इसको काट रही थी ना तो इसकी गुठली कुछ ज़्यादा ही हार्ड थी तो फिर ये कटी नहीं। तो फिर हम इसे जो हसिया होती है, चिलोही, पहसुल या सरौता कह लीजिए, फिर उससे इसको हमको कट करना पड़ा। तो ये कट नहीं गई है तो चलिए इसे हम हसिया से काट लेते हैं पहसुल से और तब आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए सारे आम को हम कट कर लिए हैं और इसे आम को जब भी आप कट करें ना तो उसे काटने के बाद दो तीन पानी ज़रूर धोएँ।
यहाँ पर मैं एक बात आप लोगों को बताना चाहूँगी कि जब भी आप आम को कट करें ना तो आम को थोड़ी देर ठंडे पानी में ज़रूर रहने दें। आम को काटने के पहले भी ठंडे पानी में कुछ देर रहने दें और काटने के बाद भी। तो इससे अचार क्या होता है ना, बहुत ही बढ़िया बनता है। तो ये अचार के जितने भी पीसेस थे हम कट कर लिए हैं, उसे अच्छी तरह से धो लिए हैं। तो अब ले चलते हैं, उसे धूप में हम सुखा देंगे। और इसको सुखाने के लिए हम ये जो आटे या दाल की जो बोरी आती है, उस पर एक कॉटन का कपड़ा बिछा दिए हैं और सारे आम को उस पर हम उल्टा करके फैला दिए हैं ताकि वो अच्छी तरह से सूख जाए। और ये जो कुछ आम कटे फटे होते हैं तो उसकी भी हम एक रेसिपी बनाएँगे तो उसे भी हम छील लिए हैं। तो चलिए इसको अच्छी तरह से कद्दूकस कर लेते हैं। और इसे कद्दूकस करने के बाद इसमें हम लगभग 10 से 15 लहसुन की जो कलियाँ होती है वो और चार से पाँच लाल वाली मिर्च को कूट लेंगे। कूटने के बाद इसे इसमें हम डालेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और ये आम खट्टी वाली है तो इसमें नमक ज़्यादा डलती है। तो इसमें हम लगभग दो चम्मच के करीब नमक डाले हैं। हाफ़ टी स्पून के करीब हम डालेंगे हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून के लगभग हम डालेंगे इसमें लाल वाली मिर्च। ये तीखी वाली मिर्च है और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। और इसे मिक्स करने के बाद इसमें हम एक चम्मच के लगभग थोड़ा सा मतलब तेल डालेंगे। सरसों का तेल इसमें हम डालेंगे। अचार की जब भी आप रेसिपी बनाए ना तो उसमें सरसों का ही तेल डालें। अचार के लिए सबसे बेस्ट ऑयल होता है ये। तो तेल डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे अब हम धूप में रख लेंगे एक घंटे के लिए। इसे हो सके तो आप सूती कपड़ा से ढक कर रखें ताकि इसमें कुछ पड़े नहीं। और जब धूप में इसे रख लिए थे उसके बाद इसे हम शीशे के जार में रख देंगे। अचार हो या खट्टी चीज़ों की कोई भी रेसिपी हो ना तो उसे अगर आप शीशे के जार में रखते हैं तो वो उसकी सेल्फ लाइफ थोड़ी बढ़ जाती है। आप ज़्यादा कोशिश करें कि शीशे के जार में ही रखा जाए, अगर ना हो तो आप प्लास्टिक के जार में भी रख सकते हैं। तो ये इसको हम लोग बिहार में, यूपी बिहार में इसे कूचा बोलते हैं और ये तुरंत बनकर तैयार हो जाती है। इसे आप बनाएँ और तुरंत खा सकते हैं। इसे आप सत्तू का जो शरबत होता है उसमें यूज़ कीजिए। इसके तरीके और इसे बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है और यूज़ करने के लिए इस रेसिपी को आप जहाँ भी खटाई का यूज़ करना चाहते हो वहाँ आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हो, आम की चटनी या फिर धनिया की चटनी बनाने के लिए भी। तो अच्छी धूप लगने के बाद दो तीन घंटे ये देखिए, ये आम बिल्कुल अच्छी तरह से इसमें धूप लग गए हैं, सूख गए हैं और इसका जितना भी पानी था वो अच्छी तरह से सूख चुका है। और आम जब आप इसके अचार के लिए काटेंगे ना तो उसकी जो गुठलियाँ होती है उसके ऊपर ना एक प्लास्टिक जैसा परत होता है, तो उसे आप निकाल लीजिएगा।
तो इसे हम इस डब्बे में भर रहे हैं क्योंकि बड़े शीशे का जार मेरे पास नहीं है तो इसे हम इस जार में ही, प्लास्टिक वाले में ही डाल रहे हैं। तो इसे अब इसमें हम भर देंगे और ये जो बिना छिलके वाली है, उसे हम डालेंगे इस शीशे के जार में। जितना इसमें अटेगा उसमें हम डालेंगे और बाकी जो आम के फाकी बच गए हैं, उसे हम दूसरे डब्बे में ठीक इसी प्रोसेस से डाल के ले लेंगे। तो इतना बच गया है, लेकिन जब आप इसे एक दिन के लिए और सुखाते हैं ना तो ये बचता नहीं है, ठीक पूरी मतलब एक बोतल में आ जाती है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे चार से पाँच चम्मच नमक। नमक इसमें आप ज़्यादा डालें क्योंकि नमक से और हल्दी से अचार बहुत ज़्यादा दिन तक टिकता है। तो इस दोनों जार में लगभग हम चार से पाँच चम्मच भर भर के अचार ये नमक डालेंगे और उसके बाद इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। और जिस तरीके से हम इस अचार को बना रहे हैं ना, ये बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीका है, ये पहले इसी तरह से अचार बनते थे। और मैं जब भी अचार बनाती हूँ ना तो ठीक इसी प्रोसेस से बनाती हूँ और वो बहुत दिन तक अगर हम रखें ना इसे तो पाँच छः साल तक ये चल जाते हैं। तो ये कम क्वांटिटी में है तो ये ज़्यादा नहीं दिन, ज़्यादा दिन तक नहीं चलेंगे, लेकिन आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो फिर वो इसी प्रोसेस से बनाइए और अचार बहुत दिन तक टिकेंगे। तो इसमें हम लगभग दो दो तीन तीन चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल दिए हैं और इसे अच्छी तरह से इसमें हिलाकर मिक्स कर लेंगे। और हल्दी नमक इसमें अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे हम ओवरनाइट के लिए रख देंगे। और रात भर इसे रखने के बाद क्या होता है ना कि जो अचार में थोड़ा बहुत पानी होता है आम के अंदर, वो भी बढ़िया से निकल कर बाहर आ जाता है। नमक और हल्दी मिक्स करने पर ये जो आम है पानी छोड़ेगा और उसमें अच्छी तरह से पानी निकल आता है। तो इसे अब हम मिक्स कर दिए हैं, इसे अब हम ओवरनाइट के लिए रख देंगे। और इसे रात भर रखने के बाद दूसरे दिन आप देखेंगे ना कि ये जो आम का अचार है वो हल्दी और नमक को अपने अंदर बहुत अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर लिया है। और ये देखिए थोड़ी बहुत तली में जो पानी आई है उसे हम निकाल देंगे। और इन दोनों जार को अब हम लेकर चलेंगे छत पर और इसे अब हम दो घंटे के लिए अच्छी धूप में सुखाएँगे। तो चलिए इसे लेकर चलते हैं छत पर और इसे भी बढ़िया तरीके से सुखा लेते हैं।
और आप ये अचार तभी बनाएँ जब अच्छी खिली धूप एकदम निकल रही हो। और गर्मियों में तो धूप का कहना ही क्या, दिन भर एकदम प्रचंड तरीके से निकली रहती है। तो ये देखिए, जार से हम आम को निकाल कर इस तरीके से फैला लिए हैं ताकि ये सूख जाए, अच्छी धूप इसमें लग जाए। और साथ में कुछ मूली आई थी तो मूली का भी अचार हम इसी वक्त लगा लिए हैं, धूप में डाल दिए हैं ताकि मूली भी अच्छी तरह से सूख जाए और मूली का अचार भी हम इसी तरीके से लगाएँगे। तो इस अचार में जब तक धूप लग रही है, ये देखिए कितनी हरी हरी इसके छिलके साइड अभी अचार है। तो इसमें अभी हम धूप लगने देंगे। और ये देखिए जार में जो पानी था तो ये पानी हम अब इसमें नहीं डालेंगे, इसे हटा देंगे। और इन जार को धो करके अच्छी तरह से धूप में सुखा लेंगे, क्योंकि अचार हम इसी में लगाने वाले हैं। तो जब तक इसमें अच्छी तरह से धूप लग रही है, चलिए हम मसालों की तैयारी कर लेते हैं। और आम का अचार जब भी बनाएँ, मसाले बहुत अच्छी तरीके से मेजर करके लें। तो इसमें हम दो बड़े चम्मच जीरा ले रहे हैं, दो बड़े चम्मच पीली वाली जो सरसों होती है ना, वो ले रहे हैं। काली सरसों लेंगे लगभग वो भी दो बड़े चम्मच। और इसमें डालेंगे एक चम्मच की लगभग मंगरेल, जिसको कलौंजी भी बोलते हैं, और एक से दो चम्मच अजवाइन भी डालेंगे। और इसमें एक चम्मच हम मेथी ऐड करेंगे। और सौंफ इसमें हम दो चम्मच डालेंगे। सौंफ डालने से ना अचार का टेस्ट और खुशबू बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और ये पचफोरन तैयार हो रही है जो अचार में पड़ेगी, पीसी भी जाएगी कुछ और कुछ खड़ी भी डाली जाएगी। तो चलिए इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और इस पचफोरन से ना अचार का जो टेस्ट होता है और वो जो खुशबू होती है, दोनों ही ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आधा जो पचफोरन है हम ऐड करेंगे पीसने के लिए और आधा हम रख देंगे ऐसे ही खड़े अचार में डालने के लिए। और ये तो हो गई पचफोरन की बात। तो अब चलिए हम उन मसालों को तैयार कर लेते हैं जो आम के अचार में पड़ने वाले हैं। तो ये हम पंद्रह से पंद्रह से बीस लगभग तीखी वाली जो मिर्च होती है ना, वो ले लिए हैं। आप तीखा अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। और इसमें हम पाँच से छः चम्मच जो खड़ी धनिया होती है वो ले लेंगे। और अब इसमें हम ऐड करेंगे लगभग चार से पाँच चम्मच काली वाली सरसों और चार से पाँच चम्मच ही हम पीली वाली सरसों यूज़ करेंगे, क्योंकि अचार में जब भी आप बनाए ना तो उसमें सरसों, आम का अचार में तो सरसों ज़रूर ही ऐड होता है।
और अब इसमें डालेंगे हम एक चम्मच सौंफ। अचार में अगर सौंफ की क्वांटिटी आप ज़्यादा रखेंगे ना तो अचार मतलब उसका जो खुशबू होता है बरकरार रहता है। और इसमें हम दो चम्मच भर कर जीरा डालेंगे। और इन सबको कर लेंगे हम अच्छी तरह से मिक्स। ये तीखी वाली मिर्च है। अगर आप चाहें कम तीखा खाना तो कम मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। तो इन मसालों में हम डालेंगे लगभग एक चम्मच के करीब जो काली वाली मिर्च होती है वो। काली वाली मिर्च डालने से क्या होता है ना कि आम का अचार जो होता है ना, वो एकदम बहुत ही चटपटा फ्लेवर देता है। तो इस अचार के जो मसाले हैं उसको हम लेकर चलते हैं छत पर और अच्छी धूप इसमें भी हम करीब आधा घंटा तक इसे हम अच्छी धूप में रहने देंगे। और ये देखिए जो जार है उसे भी हम अच्छी तरह से धो लिए हैं और आम लगभग सूख चुके हैं। तो जब हम मसालों को लेने आएँगे तब इसे हम ले चलेंगे। तो इन मसालों में देखिए अच्छी धूप लग चुकी है। तो अब चलते हैं हम नीचे और जो अचार के मसाले हैं उसमें अच्छी धूप लग चुकी थी तो इन मसालों को हम हल्का सा रोस्ट करेंगे। तो अब हम कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म करेंगे और जब इन मसालों को आप भूने ना तो गैस का जो फ्लेम है एकदम लो रखें। कढ़ाई बस गर्म होनी चाहिए और उस कढ़ाई में हम इन मसालों को हल्की आंच पर रोस्ट कर लेंगे। ज़्यादा हम नहीं भूनेंगे, नहीं तो इन मसालों का जो असली फ्लेवर है, जो सुगंध है, जो इसका स्वाद है, वो ख़त्म हो सकता है। इसीलिए लो फ्लेम पर इसे हम भूनेंगे। और इस पचफोरन को हम भून लिए हैं तो इसे अब हम निकाल लेंगे दूसरी बर्तन में। और जो मिर्च वाले मसाले हैं, उसे भी हम इसी तरीके से लो फ्लेम पर भूनेंगे। और जैसे ही इन मसालों को आप भूनेंगे ना तो आपको एकदम इसका खुशबू बिल्कुल अचार जैसा आपको लगने लगेगा। अगर आप चाहें तो अचार में लहसुन को भी छील कर कूट कर डाल सकते हैं, लेकिन हम बिना लहसुन वाली अचार बना रहे हैं तो इसमें हम केवल इन्हीं मसालों का यूज़ करेंगे, लहसुन का बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे। और बिना लहसुन के भी अचार बहुत ही बढ़िया बनती है। तो ये मसाले भी अच्छी तरह से भुन चुके हैं। आप देख सकते हैं कि इतना मतलब गैस का फ्लेम लो है कि इन मसालों को हम हाथ से चला सकते हैं।
तो ये मसाले भी लगभग अच्छी तरह से भुन चुके हैं। तो अब हम गैस को कर देंगे बंद। और इसी में हम इन मसालों को रहने देंगे ताकि जो मिर्च है ना वो सॉफ्ट ना रहे, बहुत अच्छी तरह से एकदम करारी हो जाए कि जब हम इसको पीसे ना तो एकदम पिसा जाए। और इस, इन मसालों का हमें बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। अचार के जो मसाले हैं वो दरदरे ही रहते हैं। तो इसी में अब हम इसे ठंडा होने देते हैं। तो ये देखिए जो आम छत पे हम सूखने के लिए डाले थे, वो अच्छी तरह से सूख गए हैं तो इसे अब हम अचार लगाने जा रहे हैं। और सूखने के बाद ये जो हरे वाले छिलके वाले आम के अचार थे ना, वो देखिए थोड़े छिलके इसके कलर थोड़ा इसमें डिफरेंट हो गया है, पर कोई बात नहीं, जब इसे हम बनाएँगे ना तो इसका कलर एकदम बढ़िया आ जाएगा। तो ये मसाले बहुत अच्छी तरह से ठंडा हो गए हैं तो इसे हम चलिए पीस लेते हैं। और जब इसे हम पीसेंगे ना तो ये जो पचफोरन है, उसमें से दो चम्मच के लगभग हम इसमें डालेंगे। पचफोरन में आप कोशिश करिएगा कि मेथी को ज़्यादा ना पीसे, खड़े ही डालें, क्योंकि मेथी जब आप इसमें पीस देते हैं ना तो अचार एकदम तीखा टाइप का फ्लेवर देने लगता है। तो इसमें हम दो से ढाई चम्मच के लगभग ही पचफोरन ऐड करेंगे। और इसे हम लेंगे एक मिक्सी की जार जो बहुत अच्छी तरह से सूखी हुई हो, उसमें पानी एकदम नहीं होना चाहिए। तो चलिए इन मसालों को हम इस मिक्सी में डाल करके एकदम दरदरा टाइप का पीस लेते हैं। इसे एकदम पाउडर के फॉर्म में नहीं पीसना है। और इन मसालों के कलर को बैलेंस करने के लिए इसमें हम एक चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डालेंगे, जिससे इन मसालों का जो कलर है ना वो भी थोड़ा बढ़िया आ जाए। और हल्दी हम पहले भी अचार में डाले हैं और जब हम अचार में मसालों को मिक्स करेंगे तब भी हम डालेंगे। और जब ये मसाले आप पीसे ना तो एकदम से इस ढक्कन को मत हटाइएगा, नहीं तो इतना मसालों का झाग आता है ना कि आपकी आँख में और नाक में बहुत तेज लगेगा। तो थोड़ी देर इसे रेस्ट करने दे पीसने के बाद, तभी इस ढक्कन को आप हटाएँ। और ये देखिए इन मसालों को हम अच्छी तरह से पीस लिए हैं दरदरा। आपको देखने में ये पाउडर फॉर्म में लग रहा है, लेकिन ये पाउडर फॉर्म में नहीं है, एकदम बारीक नहीं पीसे हैं। तो चलिए अब हम अचार को लगाते हैं। तो हम लगा रहे हैं ये जो बिना छिलके वाली है, और इसमें हम तीन से चार चम्मच के लगभग सरसों का तेल ऐड करेंगे। आप अगर चाहे तो सरसों का तेल इसमें पका कर भी डाल सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि तेल ज़्यादा पकी हुई ना हो, हल्का ही गर्म करें और उसे ठंडा करने के बाद ही डालें। और अगर घर का सरसों का तेल है तो आप इसे ऐसे भी डाल सकते हैं डायरेक्ट एकदम।
तो इस तेल को हम अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे ताकि आम का जो ये फांकी है उसके ऊपर से इन तेल का अच्छी तरह से कोटिंग हो जाए और तब फिर इसमें हम ऐड करेंगे ये पीसे हुए जो मसाले हम रखे हैं उसको। और इन मसालों को हम लगभग दो चम्मच के करीब डालेंगे। और अगर आप इसमें इन मसालों में पचफोरन ऐड नहीं करते हैं ना तो इस तरीके से आप सब्ज़ी मसाला भी बनाकर घर में रख सकते हैं डेली यूज़ के लिए। तो इसमें हम दो चम्मच के करीब मसाला डाल दिए हैं अचार वाला और इसे हम अच्छी तरह से मिला ले रहे हैं। और मिक्स करने के बाद ये मसाले थोड़ा अगर आपको कम लगे ना तो आप इसमें एक दो दो चम्मच के करीब इसमें आप मसाले ऐड कर सकते हैं। और इन मसालों को बैलेंस करने के लिए हम इसमें एक से डेढ़ चम्मच के लगभग नमक डालेंगे, ताकि ये जो नमक है मसालों को भी अच्छी तरह से मतलब बैलेंस करे और थोड़े जो आम के अचार है उनमें भी अच्छी तरह से जा पाए। तो इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर ले रहे हैं। और अभी भी इसमें मसाले थोड़ा कम लग रहे हैं तो इसमें हम एक चम्मच के लगभग थोड़ा और मसाला ऐड करेंगे। तो इतना मसाला इस अचार के लिए बहुत है, इसमें हम ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करेंगे। तो इसे अच्छी तरह से चलिए कर लेते हैं मिक्स। और तेल पहले डालने के कारण क्या होता है ना कि मसालों की जो कोटिंग है, इन अचार के ऊपर बहुत बढ़िया तरह से हो गई है। और इसे अब हाथों से अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और आम का जो ये देख रहे हैं अचार बहुत ही सॉफ्ट बना है, इसकी पानी भी बिल्कुल सूख गई है। अगर आप ज़्यादा सुखा देंगे ना तो थोड़े ये हार्ड टाइप के हो जाएँगे। तो चलिए इसे हम अब जार में भर लेते हैं। अगर आप इसमें ज़्यादा तेल डाल देंगे ना तो क्या होता है कि जो लेयर इन मसालों का चढ़ा हुआ है आम के फाकी के ऊपर, वो तेल की वजह से हट जाता है। और ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, ये देखिए। और जैसे ही इसे आप आठ से दस घंटे के लिए रखते हैं ना तो ये बिल्कुल ही खाने लायक हो जाता है। अब इससे इंस्टेंट क्या बनेगा अचार? और इस अचार को अगर आप पानी से थोड़ा दूर रखें, पानी के हाथ का यूज़ इसमें ना करें तो आप इसे चाहे तो जितने दिन तक चलाना चाहे चला सकते हैं। तो इसे हम इसमें अब भर ले रहे हैं। और हम इसमें पचफोरन डालना भूल गए थे तो फिर इन अचार को हम दोबारा से पलट करके इसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब पचफोरन डाले हैं और फिर से इस जार में हम डाले हैं। तो इस अचार को हम अब भर ले रहे हैं। ये देखिए तैयार है एकदम इंस्टेंट बनकर तैयार आम का अचार। तो इसे अब हम करेंगे साइड में और जो छिलके वाली आम थी तो अब हम इसका अचार लगाएँगे और यही प्रॉपर तरीका है इस अचार को लगाने का। तो इसमें भी हम पहले पाँच से छः चम्मच सरसों का तेल डाल दे रहे हैं।
उसके बाद थोड़ा सा हम हल्दी डालेंगे क्योंकि धूप में डालने के बाद ना थोड़ा सा जो हल्दी का कलर है इसमें हट गया था। तो आधे चम्मच या एक चम्मच के करीब आप इसमें हल्दी डाल सकते हैं। और इसमें हम जो अचार का मसाला बनाकर रखे हैं वो तीन से चार चम्मच भर भर कर डालेंगे। अगर आपको मसाला कम लगे ना तो आप अपने अकॉर्डिंग मसाले को बढ़ा या घटा सकते हैं। और अब इसमें हम नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और नमक थोड़ा कम ही हो गया था, फिर बाद में हम ऐड किए जब इसे हम चखे तो थोड़ा कम ही था तो इसे हम आप चाहे तो बढ़ाकर डाल सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे ये जो पचफोरन बनाकर रखे हैं, इसमें दो चम्मच भर कर हम पचफोरन डालेंगे। तो चलिए अब इन सबको हम कर लेते हैं मिक्स। और जब इस वक्त आप अचार बना रहे हो ना तो उसमें नमक और हल्दी जब ऐड करेंगे तो वो मसालों को और आम को बहुत बढ़िया तरह से फ्लेवर देंगे। और पहले जब हम इसमें नमक हल्दी डाले थे तो उस समय डालने का कारण ये होता है ना कि अचार की जो सेल्फ लाइफ होती है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसमें थोड़ा सा तेल कम लग रहा था तो थोड़ा सा तेल हम और डाले हैं। इसमें इतना तेल ज़रूर पड़ेगा ताकि मसालों की कोटिंग इस अचार के ऊपर बढ़िया तरह से हो जाए। और नमक जो है वो हेल्प करेगा इस अचार को गलने में। तो चलिए अब इस अचार को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लें और देखिए इन अचार के ऊपर कितनी अच्छी तरह से मसालों की कोटिंग हो गई है। और इतना काफ़ी है। अभी भी इसके अंदर मसाले हैं नीचे तली में बैठे हुए, अभी आपको हम दिखा रहे हैं। ये देखिए, कोटिंग होने के बाद भी इतने मसाले हैं जो अचार के लिए काफ़ी है। अगर अचार में ज़्यादा मसाले पड़ जाते हैं ना तो जब अचार ख़त्म हो जाता है तो फिर उन मसालों का यूज़ कुछ हद तक तो होता है, फिर बाकी समझ में नहीं आता कि कहाँ तक उसका यूज़ किया जाए। तो चलिए इसे अब हम जार में भर लेते हैं। हम इसे प्लास्टिक के डब्बे में भर रहे हैं क्योंकि मेरे पास बड़ी वाली जार नहीं है। अगर आपके पास हो तो कोशिश करिए कि शीशे वाली जो बड़ी वाली जार होती है ना, उसमें आप इसे डालें। तो ये जो बचे हुए मसाले हैं, इसे हम ऊपर से डाल देंगे।
और यहाँ पर थोड़ा बहुत आप तेल ऐड कर सकते हैं, करीब तीन चार चम्मच के करीब। और नहीं तो आप ऐसे भी रहने दें, क्योंकि जब नमक इसमें घुलेगा ना तो वो सारे मसालों को अचार के ऊपर ना चिपका देगा और गलने में भी हेल्प करेगा। और ये देखिए जो मूली का अचार था, इसे भी अब इसमें हम भर लिए हैं, इसमें नमक डालकर रखे हैं। इसे दूसरे दिन हम अच्छी तरह से इसमें भर दिन का धूप लगेगा ताकि इसकी स्मेल निकल जाए और इसी प्रोसेस से मूली का भी अचार लगेगा। तो ये देखिए आम का अचार कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। एक दिन के बाद का ये वीडियो मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये देखिए अचार एकदम सॉफ्ट सा हो गया है और सारे मसाले इसके ऊपर लगे हुए हैं। अगर आप इसमें ज़्यादा तेल डालेंगे ना तो क्या होता है कि तेल जो है सब मसालों को अपने में समेटते हुए नीचे तली में जाकर बैठ जाता है और अचार बिल्कुल ऊपर से बिना मसाले के ऐसे ही रहते हैं। तो आज हम बताए हैं आप लोगों को तीन तरह का ये अचार। ये जो है छोटी वाली जार में है, वो कूचा है, हमारे यूपी बिहार में बोलते हैं, इंस्टेंट बनकर तैयार होने वाली। और ये एक बिना छिलके की अचार है और ये छिलके वाली अचार। और ये तीनों अचार बहुत ही बढ़िया लगती हैं टेस्ट में खाने में। और आप चाहे तो जितने दिन इसे चलाना चाहे चला सकते हैं। और इसमें कोई विनेगर, कोई सिरका का यूज़ नहीं हुआ है, ज़्यादा तेल मसालों का यूज़ नहीं हुआ है, फिर भी ये लगभग पाँच से छः साल तक चल जाती हैं। और ये मेरा पर्सनल किया गया अनुभव है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप भी अचार बनाने की अगर सोच रहे हो तो इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा और एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि मुझे अच्छा लगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो बाय, राधे राधे।